Hi everyone, welcome to my channel. आज हम एक नया टॉपिक के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, वो है Open end spinning. और open end spinning का चार पांच प्रकार का होता है, उसमें से सबसे बढ़िया है open end spinning का rotor spinning. और rotor spinning हम उसके लिए बताने जा रहे हैं। Rotor spinning में अपन को क्या एडवांटेजेस है पहले ये देखिए, अपन क्यों इसको प्रिफर करते हैं। देखिए, rotor spinning में अपन अगर चालू रखते हैं तो ringframe के कंपेयर से इससे बहुत फ़ायदा है। एक देखिए, लो कॉस्ट पर केजी एक्सपेंडिचर, मतलब अपना एक केजी रिंग का धागा बनाने में जो कस्टिंग पड़ता है open end में उससे बहुत कम पड़ता है। ये अपना एक प्लस पॉइंट है, मतलब लेबर कॉस्ट अपन को कम रहेगा। उसके बाद देखो, high production cost, production high production मतलब जैसे अपन ringframe में अपन बनाते हैं, मतलब ringframe का जो स्पिंडल है, हर स्पिंडल साठ सत्तर ग्राम का बॉबिन निकलता है। और ringframe का ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम स्पीड जो होता है चौबीस पच्चीस मीटर्स पर मिनट। और इसमें open end में अपन के डायरेक्ट धागा बनाते हैं जो तीन सौ एम पी एम तक चलाते हैं। जो open end का धागा बनता है तीन सौ एम पी एम तक चलता है। तो ये सोच लो अपना दस से पंद्रह टाइम से अपना बेटर प्रोडक्शन आता है, ज़्यादा प्रोडक्शन आता है। और low building cost, building cost कैसे कम होता है देखिए, जैसे open end spinning अपन धागा बनाने का फैक्ट्री लगा है, उसमें अपना simplex नहीं रहेगा, ringframe नहीं रहेगा, autoconer नहीं रहेगा। ये तीन चीज़ जब एलिमिनेट हो जाएगा अपना आ, मतलब कंपैरेटिवली जैसे ringframe का पंद्रह टन का प्रोडक्शन के लिए जितना बड़ा शेड चाहिए, open end का पंद्रह टन के लिए उसकी आधी शेड में काम चल जाता है। अपने शेड का भी कम जगह में हो गया, मतलब लैंड कॉस्ट भी कम हो गया। और उसके बाद उसका लाइट वगैरह लगाना, वो तामझाम करना, humidity plant वगैरह लगाना, वो सारी कम हो जाएगा, मतलब बिल्डिंग कॉस्ट बिल्कुल कम हो जाएगा। उसके बाद देखिए लो कॉस्ट पावर, पावर का भी खपत कम हो जाएगा। वही चीज़ आपको बता रहा था, जब अपना प्रोडक्शन इतना गुना बढ़ जाता है, ऊपर से अपन ringframe जैसा हाई मतलब पावर खींचने वाला मशीन अपन एलिमिनेट करते हैं और नेचुरली पावर कॉस्ट भी बहुत कम हो जाएगा ringframe के कंपैरिजन में। उसके बाद देखिए labour short लो पॉसिबिलिटी, जो आजकल के ज़माने में क्या होता है, ringframe खाता जो होता है उसमें गर्मी बहुत ज़्यादा रखना पड़ता है, गर्मी ज़्यादा रखना पड़ता है, उसी के चलते हमको हमेशा किसी भी मिल में जाइए ringframe का कारीगर का शॉर्टेज रहता है। चाहे कितना बढ़िया मिल हो, ringframe में आदमी मिलते नहीं, बाकी खाते का मिल जाएगा, ringframe का नहीं मिलते। तो इसीलिए अगर अपन ringframe इधर एलिमिनेट कर देते, open end लगा देते, तो अपना चांसेस ऑफ labour shortage जो होता है, लेबर शॉर्ट के कारण से जो जो प्रॉब्लम आता है, मशीन बंद होना, ये होना वो होना, वो सब बंद हो जाएगा। labour shortage का पॉसिबिलिटी बहुत कम हो जाता है। लो mantainance cost, वही mantainance cost नेचुरली कम हो जाएगा, क्यों अपन दो तीन प्रोसेस एलिमिनेट कर दिए, वो सब मशीन चाहिए नहीं अपन को, उसी हिसाब से मेंटेनेंस में तेल पानी खर्चा कम हो जाएगा, ऑयल ग्रीज तेल वगैरह जो जो मंगानी है, स्पेयर पार्ट्स मंगानी है, उसके लिए अलग से फोरमैन रखना है, और ये सब चीज़ कम हो जाएगा। autoconer फोरमैन नहीं रहेगा, ringframe फोरमैन नहीं रहेगा, वो दो पोस्ट वैसे ही कट गया, खाली open end का एक फोरमैन रहेगा। उसके बाद देखिए high package size, high package size मतलब रिंग फ्रेम में आपको पता, मतलब लिफ्ट और रिंग डाई के हिसाब से 40 ग्राम से लेके 110 ग्राम तक रहता है, 110 से तो ऊपर रहता नहीं। इसमें क्या आप मैक्सिमम 5 किलो तक बना सकते हो, 5 किलो तक आप चीज़ या कोन बना सकते हो। और ये बहुत बड़ा मतलब प्रोडक्शन ज़्यादा आने का यही एक कारण है, पैकेज साइज अपना बड़ा हो जाता है, छोटा छोटा बॉबिन साइज का नहीं रहता। उसके बाद देखिए low machine cost, machine cost low कैसे हुआ, अपने तीन प्रोसेस जो एलिमिनेट कर दिए, वो सारी मशीन का जो खर्चा बच गया, खाली open end लेनी है, open end का खर्चा रहेगा, मतलब अपना आ, जो <clears throat> कैपिटल इन्वेस्टमेंट कम होगा चलेगा। और consumption of in-house waste, consumption of in-house waste क्या होता है, जैसे आपकी समझ लो रिंग स्पिनिंग आपके पास एक लाख स्पिंडल है, आपकी डेली समझ लो तीन चार टन का वेस्ट बनता है, मतलब कुंभर नाइल बनता है, ड्रपिंग्स बनता है, flat waste बनता है, ये सब वेस्ट आप बेचते हो तो कम पैसा में पार्टी लोग खरीद लेते। तो open end लगाने से क्या होगा, वही वेस्ट अपना कंजप्शन में चला जाएगा। मतलब ये जो flat waste, नायल है, ड्रपिंग्स है, ये सारी वेस्ट जो होता है अपना open end spinning में आज ये रॉ मटेरियल यूज हो जाएगा, मतलब अपन को वेस्ट भी कम रेट में बेचना नहीं पड़ेगा। और open end के बारे में आपको मैं देखो शॉर्टकट में बताता हूँ।
ये समझ लो एक फीड रोल है, ये वाला। यहाँ अपना जो ब्लू कलर का देख रहे हो ना, ये sliver है। sliver यहाँ से डाले अपन, ये फीड प्लेट है। उसके बाद एक जैसे लिक्रिन का वायर रहता है ना, वायर टाइप का एक रोलर रहता है, कुम्बिंग सेक्शन बोलते हैं। ये fiber जैसे यहाँ एंटर करेगा, इसको ऐसे कुम्बिंग जैसा करेगा, मतलब इंडिविजुअलाइज करेगा, मतलब अलग अलग करेगा, ओपनिंग करेगा। ये ओपनिंग करेगा तो यहाँ जो हैवी पार्टिकल है ना, trash, ये गिर जाएगा। उसके बाद fiber ऐसे ही ओपनिंग हो, जैसे कि ये बता रहे एक ओपनिंग रोलर है, उसमें अपन fiber ओपनिंग होके एक कोनिकल ट्यूब है, इसमें अपना fiber देखो आगे जाता है, जाके ये रोटर के अंदर घुसता है। और रोटर जो होता है वो घूमता रहता है। रोटर का स्पीड आपकी पैंतीस चालीस हज़ार से डेढ़ लाख तक रहता है आरपीएम। तो उसी का अंदर घुसता है और ये fiber होता है रोटर की अंदर की साइज में वो एक दूसरे से चिपक चिपक के जमा होता रहता है, घूमता रहता है ऐसे रोटेशन में। घूमने के बाद यहाँ से अपन एक धागा, छोटा सा धागा, इसको यहाँ से इंसर्ट करते हैं। इंसर्ट करने के बाद जो रोटर घूमने के बाद जो ट्विस्ट पैदा होता है, उस ट्विस्ट से ये fiber को पकड़ के खींचता है। और ये टेकअप रोलर है, टेकअप रोलर के थ्रू ये पैकेज पे जाके वाइंडिंग मशीन में, मतलब open end machine में वाइंडिंग हो जाता है। ये आपकी चीज़ या कोन जो बनाना है बन जाता है। ये बड़ा सिंपल सिस्टम है और open end के बारे में अपन डिटेल में अभी पढ़ेंगे। ये आपको जस्ट एक हिंट दे दिया कि ये सब चीज़ है करके। नेक्स्ट पॉइंट, अपना open end spinning के बारे में आपको मोटा मोटा आइडिया हो गया, उसका बेनिफिट भी मालूम पड़ गया। अभी अपन बताते हैं rotor spinning का, समझ लो दस काउंट का एक open end plant का अपना दस काउंट बनाने का उसका आठ काउंट मतलब बारह काउंट भी बन सकता है उसी mixing से। अपना दस काउंट के हिसाब से प्रोग्राम दिए। वैसे तो आप तीन काउंट से लेके चालीस काउंट तक बना सकते हो, कभी कभी पचास काउंट तक भी बन सकता है। लेकिन जब तीन काउंट बनाएंगे, cotton के बारे में बता दूं, तीन काउंट में आप blow room ड्रपिंग्स वगैरह भी डाल सकते हो, जो अच्छा ड्रपिंग्स होता है छाट छाट कर डाल सकते हो। बाकी कुंबर नायल और ये flat waste ये भी डलता है। मतलब जितना कोर्सर साइड जाएंगे हम उतना मतलब ख़राब ख़राब वेस्ट डाल सकते हैं। फाइनल साइड जाएंगे थोड़ा अच्छा अच्छा कटर डालना पड़ेगा। मैंने दस काउंट का देखो दो mixing बढ़ा रखा, एक देखिए जे चौंतीस cotton पचास परसेंट लिया, कोम्बर चालीस परसेंट लिया, flat waste दस परसेंट लिया, कोम्बर नल चालीस परसेंट है, मतलब हंड्रेड परसेंट ये mixing लिया। ये थोड़ा बढ़िया mixing रहेगा, नहीं तो v797 सत्तर परसेंट, नायल बीस परसेंट, फ्लैट दस परसेंट, ये थोड़ा इसे इन्फीरियर क्वालिटी रहा। तो आपके मतलब क्वालिटी का हिसाब से आप mixing आप ले सकते हो, कौन सा mixing लोगे तो अच्छा रेट मिलता है तो अच्छा cotton या नाइल वगैरह ज़्यादा डाल सकते हो। अगर थोड़ा कम पैसा मिलता है तो वेस्ट वगैरह बढ़ा सकते हो। तो ये दो प्रकार का mixing मैंने सिलेक्ट किया, आइदर ए ले लो नहीं तो ओ ले लो, ठीक है। उसका बाद देखिए एक open end कट मतलब स्पिनिंग में अपन को ज़्यादा हाई फाई लेंथ की ज़रूरत नहीं है। अगर दस काउंट बनानी है, अठारह से बाईस एम एम का कटन लेंथ बहुत बढ़िया है। और वो स्ट्रेंथ देखो बीस से बाईस ग्राम पर टेक्स, माइक पाँच से साढ़े पाँच तक भी चल जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। और इसका अलावा कटन का प्रॉपर्टी जो अपन जैसे आपको पढ़ाया था आपको एक बार H B I, H B I में जो बेल में एस सी आई कम आता है, मैं उस टाइम समझाया था एच बी आई का सब्जेक्ट में जाके देखना टॉपिक में, जो एस सी आई कम आता है वो cotton हम रिजेक्ट करते हैं। उसी टाइम में वो बोला गया था cotton जो रिजेक्ट होगा, जैसे स्ट्रेंथ कम है या कोई भी दिक्कत है स्पिनिंग के लिए अपन को प्रॉब्लम आ सकता है, तो वो रिजेक्टेड cotton होता है, इसको open end में देने के लिए बोला था। अभी वो मौका आ गया, वही cotton समझ लो आपकी बीस बेल में दो बेल में एस सी आई कम आया, तो एस सी आई कम आया वो बेल अलग से रख लीजिए, उसे पर्ची लगा लीजिए कि open end में डल जाएगा। या कोई बी प्लस वैल्यू बहुत ज़्यादा पीला पीला है तो इसको open end में डाल दो, कि open end का जो प्रोडक्ट होता है ज़्यादातर अपना मोटा धागा बनता है, और मोटा धागा बनने के बाद वो जैसे बेडशीट वगैरह और वो कर्टेन ऐसे चीज़ में ज़्यादातर यूज होता है, उसमें कोई इतना क्वालिटी का मारामारी नहीं रहता रिंग जैसा। और open end में देखो वो mixing ए वाला सिलेक्ट करने का और mixing लगाने का तरीका वही है, मतलब हैंड ओपन कटन कर देना, वेस्ट मिला देना, लेयर लेयर वाइज मिला देना, फिर इसको बढ़िया से एक बार ब्लेंडर में चला के फिर mixing बिन में डाल दीजिए, फिर अपना एम में डालते रहिए। और लाइन का देखो, लाइन का एक एम रहा blow room लाइन का, एक बेरियो क्लीन रहा, एक step cleaner. Step cleaner होता है जो ऐसे ही छः बीटर रहता है, ऐसे ऊपर ऊपर करके स्टेप वाइज बीटर रहता है, छः बीटर। step cleaner इसीलिए रखता है, जैसे समझ लो ये वाला कटन यूज किया, ये कटन में trash छः से नौ परसेंट तक रहता है, जब ज़्यादा हैवी trash वाला cotton यूज़ करोगे, जैसे v797 या देसी बंगाल देसी जो बोलते हैं या वागात बोलते हैं, ऐसे वाला जो cotton है वो ज़्यादा ट्रैशी cotton रहता है। और ट्रैशी कर होने के कारण अपन step cleaner एक लाइन में रखेंगे तो बढ़िया रहेगा, मतलब trash पूरा रिमूव कर देता है बढ़िया से। उसके बाद फिर unimix है, उसके बाद flexiclean है, उसके बाद डायरेक्ट Carding आ गया उसके बाद। तो ये लाइन का सेटअप रहा, लाइन इसी तरह रहेगा तो बढ़िया चलेगा। नेक्स्ट देखिए, अपने जैसे mixing था अपन फाइनल कर देते हैं, mixing लेंगे। blow room Carding का देखो स्पीड पार्टिकुलर क्या रहेगा। MBO beater का स्पीड अपन 700 आरपीएम तक चला सकते हो, वेरो क्लीन का से साढ़े छः सौ आरपीएम तक चला सकते हो, step cleaner का 450 सबसे नीचे वाला, उसके बाद स्टेप वाइज बढ़ बढ़ के लास्ट बीटर 650 तक भी आप जा सकते हो, 6 बीटर रहता है उसमें। unimix में 600 आरपीएम, flexiclean में 550 आरपीएम। ये हो गया blow room का स्पीड। और Carding का स्पीड देखिए, Carding अपन लिए L C three six three, three six three में क्या 3 लिकरिन रहता है, ये आप ध्यान रखना। Open end machine का प्लांट जब लगाता है Carding में अपन 3 लिकरिन वाला Carding सिलेक्ट करें। 3 लिकरिन वाला Carding सिलेक्ट करने से क्या होता है, जो अपना ज़्यादा trash रहता है और 3 लिकरिन के बाद प्रोसेस होकर जो sliver निकलता है उसमें जैसे सेमी कोम जैसा मटेरियल हो जाता है, बिल्कुल कचरा नहीं रहता उसमें। वैसे लिकरिन देखो, 3 लिकरिन का सबसे पहले वाला लिकरिन जो पीछे वाला 1100 आरपीएम होगा तो आ, बीच वाला 1250 और सबसे आगे वाला 1650 आरपीएम होगा। उसका स्टेप रहता है, स्पीड रेशियो रहता है, वो पीछे वाला सबसे कम रहता है, मिडिल वाला थोड़ा ज़्यादा रहता है और टॉप वाला जो आगे वाला और थोड़ा ज़्यादा रहता है। डिलीवरी स्पीड देखो 200 से 200 एमपीएम तक आप आराम से खींच सकते हो। और flat gauge 12 12 12 14 14। आप ये सो, सोचो कि flat gauge इतना वाइड क्यों है, क्योंकि इतना ये हाई स्पीड कार्ड है, इतना ज़्यादा डिलीवरी स्पीड है, इसमें टूट फूट होने की बहुत चांस रहता है। इसीलिए अपन बिल्कुल कम गेज में फ्लैट स्पीड फ्लैट नहीं रख सकते। जैसे तो fiber के हिसाब से आप 8-10 का गेज भी रख दो कि चल जाएगा, लेकिन मैं रिकमेंड करूँगा 12 12 12 14 14 रखे। और इसमें अपना शर्ट fiber भी ज़्यादा क्लीनिंग करना ज़रूरत नहीं है, इसीलिए फ्लैट स्पीड अपना 280 एम एम पर मिनट रखा हुआ। और रैपिंग जो होता है पॉइंट जीरो नाइन जीरो है, ये रखा हुआ 10 काउंट के लिए बहुत बढ़िया रैपिंग है, उसे कोर्स भी कर सकते हो। अगर 4 काउंट 6 काउंट चलाओगे पॉइंट जीरो एट जीरो भी रख सकते हो, तो कोई ऐसा दिक्कत नहीं है।
नेक्स्ट देखें, यहाँ पे अपना Carding तक बात हुई थी। अभी देखो ब्रेकर ड्राफ्ट है, फिनिशर ड्राफ्ट है और open end एक चीज़ ऐसा है, जैसे समझ लो आप चार काउंट पर चला रहे हो, छः काउंट चला रहे हो, कभी कभी अपन ऐसे भी कर सकते हैं, ब्रेकर का जो sliver है डायरेक्ट अपन open end में ले सकते हैं, मतलब फिनिशर का दो प्रोसेस देने का ज़रूरत नहीं है। जैसे आप आठ काउंट से ऊपर चलाओगे, आठ काउंट, दस काउंट, बारह काउंट, उस केस में आप फिनिशर का डिब्बा लेने से सही रहेगा क्वालिटी। बिल्कुल coarse count में ब्रेकर से भी आप एक डिलीवरी में एक डब्बा लेके लगा दोगे कोई दिक्कत नहीं है, या एक बार आरएसपी में डायरेक्ट चला देना Carding का डिब्बा एक बार लगा दोगे एक प्रोसेस में चलेगा। तो ये अपना दस काउंट का बात चला, इसीलिए अपन दो प्रोसेस लिए। देखो सिक्स sliver का डबलिंग रखें, सिक्स इसीलिए रखें, अपन बोल देते हैं पॉइंट जीरो नाइन जीरो जो रैपिंग रखे, बहुत कोर्स रैपिंग है। अपन उस केस में अपन ज़्यादा बल्कि होने के कारण अपन एट एंड आपको एडवाइज नहीं करता, तो इसीलिए छः एंड रहेगा ब्रेकर फिनिशर में। और बटम रोल गेज देखो ब्रेकर में चालीस छत्तीस रखा और इसमें अड़तीस चालीस। आप एक चीज़ ध्यान रखना, जो डी ओ सिक्स ड्रफ है उसका फ्रंट जोन का गेज है चालीस से कम नहीं कर सकते हो, लेकिन बैक जोन का जो गेज है आप थर्टी सिक्स तक जाते हो, जा सकते हो। तो इसीलिए मैं मिनिमम गेज किया, चालीस रहेगा आगे, ये रहेगा फ्रंट में, ये रहेगा बैक में, इसको उल्टा नहीं समझ जाना। ये बैक जोन का छत्तीस रहेगा, फ्रंट जोन का चालीस रहेगा। जो मिनिमम गेज इसीलिए रखा क्योंकि fiber लेंथ बहुत कम है, वो फिनिशर में थर्टी एट और फोर्टी एम एम का गेज रहेगा। उसके बाद ब्रेक ड्राफ्ट देखो वन पॉइंट सेवन वन और फिनिशर में वन पॉइंट टू एट। और ब्रेक ड्राफ्ट के बारे में आपको मैं समझा देता हूँ। अपना जो इंटरव्यू क्वेश्चन का जो सीरीज है उसमें जब हम ड्राइंग का टॉपिक पढ़ाए थे उसमें देखना ब्रेक ड्राफ्ट डी ओ सिक्स में कैसे सेट किया जाता है, आर एस पी में क्या सेट किया जाता है, किस टाइप का ब्रेक ड्राफ्ट ड्राफ्ट गियर या पुली अवेलेबल है, उसका आप स्टडी कर लीजिएगा। इसका इसीलिए मैं कैलकुलेशन इधर डिटेल में नहीं दे रहा हूँ आपको। उसके बाद देखिए टोटल ड्राफ्ट होता है छः का ही, क्योंकि फीडिंग हैंग का पॉइंट जीरो नाइन जीरो और डिलीवरी हैंग भी पॉइंट जीरो नाइन जीरो, छः का डबलिंग है तो छः का ड्राफ्ट है। तो एक्चुअल ड्राफ्ट जो मैकेनिकल ड्राफ्ट है five point eight five, five point eight five. आपको पहले भी एक बार समझाया था, जब मैकेनिकल ड्राफ्ट अपन लगाते हैं थोड़ा टोटल ड्राफ्ट से कम देते ताकि उसका जो आ, ये रहता है शर्ट fiber वगैरह पंखा में जाता है, माइक्रो डस्ट गिर जाता है, थोड़ा भारी साइड रैपिंग रखेंगे वो वेस्ट निकल जाएगा, अपना रैपिंग बराबर आएगा।
और इसका मैकेनिकल ड्राफ्ट 5.85 5.85 रखा, उसका गियरिंग कैलकुलेशन भी वही इंटरव्यू क्वेश्चन वाला टॉपिक पे जाना, उससे मैंने क्लियरली समझाया कैसे गियरिंग कैलकुलेशन होता है डी सिक्स का आर एस पी का। तो इसीलिए इसमें अपन लेंथी करने का ज़रूरत नहीं है। और डिलीवर रैपिंग देखो point zero nine zero, point zero nine zero रखे, दस काउंट के लिए बहुत बढ़िया है। और उस्टर आएगा साढ़े तीन से चार ब्रेकर में, तीन से साढ़े तीन तक फिनिशर में। उस्टर इसीलिए ज़्यादा आएगा, ये fiber क्या थोड़ा इन्फेरियर क्वालिटी का रहता है, वो माइक ज़्यादा रहता है, लेंथ कम रहता है, trash ज़्यादा रहता है, इसलिए इस पर उस्टर ज़्यादा आने का संभावना ज़्यादा रहता है। और स्पीड देखिए तीन सौ से साढ़े तीन सौ ब्रेकर, पाँच सौ से साढ़े पाँच सौ फिनिशर, इतना एम पी एम तक आप चला सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट देखिए अपन rotor spinning का ऊपर आइए। अपन पीपल ट्री का हो गया, ड्रफेम तक रहता है। Rotor spinning का फिर से एक बार रिफ्रेश कर देते। देखो ये फीड रोल है, ये इस डायरेक्शन में घूमता है, ये sliver है, ये फीड प्लेट है। अपना rotor spinning का जो फीडिंग मटेरियल है sliver है, चाहे ब्रेकर sliver हो या फिनिशर हो। तो अपना कैन से फीड के ये होता है फीड रोल। फीड रोल से इधर आया तो एक ओपनिंग रोलर है, मतलब कोम्बिंग जैसा रोलर है, कोम्बिंग जैसा करता है। उसमें पिन टाइप का भी हो सकता है या लिक्रिन का जो टिप जैसा, शॉर्ट टूथ जैसा पॉइंट भी हो सकता है। तो जब sliver आता है इसमें ये बढ़िया से ओपनिंग करके आगे लेता है, ओपनिंग करके लेता है। जो हैवी पार्टिकल इधर trash गिर जाता है, जो हैवी पार्टिकल जो trash है वो गिर जाता है, जो ओपनिंग होता है वो। उसके बाद ये fiber क्या होता है, ऐसे जाके एक कोनिकल शेप का एक ट्यूब रहता है, मतलब यहाँ से एयर फ्लो बहुत तेज़ी से होता है। तो जैसे जैसे आगे जाएगा अपना, जैसे आगे बिल्कुल उसका माउथ पोर्शन में थोड़ा क्रॉस सेक्शन पतला है और इधर चौड़ा है, यहाँ से एयर फ्लो बढ़ जाएगा। बढ़ जाएगा तो sliver में जो fiber रहता है पर क्रॉस सेक्शन, ये ओपनिंग हो जाता है। यहाँ समझ लो अपना 400 fiber है और लास्ट में जाएगा तो दो दस fiber रह जाएगा, मतलब यहाँ से एयर ड्राफ्ट हो जाता है fiber का और रोटर के अंदर जाके रोटर के अंदर घूमता रहेगा। और यहाँ पे एक fiber के ऊपर दूसरा fiber बैक डबलिंग होके इसको टाइट करके इसको घुमा घुमा के लेगा। और जब ये बैक डबलिंग होगा उसी टाइम अपन क्या करेंगे, एक open end धागा लगाएंगे और अंदर से डालेंगे, इंसर्ट करेंगे। जो धागा का जो रेशा है खुला हुआ रहता है, वो जैसे ही रोटर के अंदर डालेंगे वो जो fiber अंदर घूमता रहता है इसको पकड़ लेगा और हर रोटर की आरपीएम में एक एक ट्विस्ट इंसर्ट करता रहेगा, ताकि वो जो धागा अपन डाले अंदर से वो रुई को पकड़ लेगा और घुमा घुमा के खींच लेगा और यहाँ टेकअप रोलर के थ्रू पैकेज में चला जाएगा। और पैकेज साइज जितना करनी है, तीन किलो, पाँच किलो, चार किलो आप करके ले लीजिए। वो इसका कभी अपन को रैपिंग सेट करना है तो अपना क्या करना पड़ेगा, ये जो यहाँ से जो फीड रोल का स्पीड है कम करना पड़ेगा। टेकअप रोल का स्पीड कम ज़्यादा नहीं करेंगे, क्योंकि टेकअप रोल का स्पीड कम ज़्यादा करेंगे तो अपना डायरेक्ट प्रोडक्शन लॉस हो जाएगा। इसलिए अपन कभी भी इसका मतलब फीड रोल का स्पीड चेंज करेंगे ड्राफ्ट सेट करने के लिए, ठीक है। उसके बाद देखिए rotor spinning का अपना काउंट चार से पचास काउंट तक पॉसिबल है, और जनरली अपना पचास काउंट तक कहने के लिए है, चालीस तक बढ़िया चलता है। और चार काउंट से वो मतलब ज़्यादा तक लोग क्या करते हैं, आठ काउंट, दस काउंट, सोलह काउंट ये बनाते हैं, उसका ज़्यादा यूज रहता है, क्योंकि पचास काउंट तक चलाएंगे तो उसी हिसाब से कटन भी सिलेक्ट करना पड़ेगा, फाइन कटन देना पड़ेगा। और रोटर स्पीड देखो चालीस हज़ार से डेढ़ लाख तक रहता है। आजकल का बढ़िया बढ़िया कंपनी का रीटर जैसा कंपनी का आ गया, एक सौ एक लाख साठ हज़ार स्पीड, एक लाख सत्तर हज़ार स्पीड तक भी चला जाता है, कोई ऐसा दिक्कत नहीं है। और एफिशिएंसी नाइन्टी से नाइन्टी सेवन तक उसका स्टैंडर्ड है, मतलब जितना coarse count रहेगा नब्बे तक आ जाएगा, उसे फाइन फाइन चलता रहेगा, नाइन्टी सेवन तक आ जाएगा। और रैपिंग देखो इसमें पॉइंट जीरो नाइन से पॉइंट टू जीरो जीरो तक लिया हुआ, तो अपना जैसे दस काउंट है, यहाँ पे आपको बता देता हूँ, अपना दस काउंट है तो ये स्पीड जो है, ये जो लिमिट है, ये आ जाएगा एक लाख का स्पीड आ गया समझ लो रोटर स्पीड। और एफिशिएंसी अपना आ जाएगा दस काउंट में ninety three, ninety four percent आ जाएगा, नाइन्टी थ्री ले लो। उसके बाद रैपिंग अपन रखे पॉइंट जीरो नाइन रखे, और ये दस काउंट के हिसाब से बोल रहे हैं, दस काउंट Open end. उसके बाद देखो टीएम अपन रिंग यार्न से ज़्यादा लेना, तो अपना जैसे कि आपको पता है क्या, ये जो fiber ले रहे हैं बीस बाईस एम एम का लेंथ है, माइक ज़्यादा है, सब कुछ प्रॉब्लम है, तो इसमें टीएम अपन ज़्यादा लेंगे, जैसे ringframe यार्न से ज़्यादा बहुत ज़्यादा लेंगे, इसको टीएम समझ लो साढ़े पाँच लिए, ठीक है। नंबर ऑफ रोटर चार सौ अस्सी पाँच सौ तक भी जाता है, कोई कोई कम भी रहता है, लेकिन रीटर का मशीन आजकल जो है वो पाँच सौ स्पिंडल तक भी ले लेता है एक मशीन में। तो वैसे रोटर का अपना ड्रम अपने हिसाब से सिलेक्ट कर लो कितना ड्रम वाला लेना है। और ड्राफ्ट तीन सौ से साढ़े तीन सौ, और ड्राफ्ट कैसे होता है, जैसे sliver का क्रॉस सेक्शन में कितना fiber है और यार्न का क्रॉस सेक्शन में कितना fiber है, इसमें इसको डिवाइड करने का उतना ही ड्राफ्ट है। तो ड्राफ्ट सेट करने का तो यहाँ तो एयर ड्राफ्ट में थोड़ा पतला हो जाता है, स्ट्रेचिंग हो जाता है, उसके अलावा और कम करना है ज़्यादा करना है तो फीड रोल से ड्राफ्ट सेट करना पड़ेगा।
उसके बाद देखो डिलीवरी स्पीड अपन 300 तक मैक्सिमम जा सकते हैं। तो अपना 10 काउंट जैसे कि चला रहे अपन यहाँ पे 200, 200 से 220 एम पी एम रखे, वो बहुत बढ़िया है। और रोटर डाया देखो 32 से 60 एम एम का रहता है, अवेलेबल रहता है। जितना रोटर डाया बड़ा लोगे उतना कम स्पीड चलेगा, जितना रोटर डाया कम लोगे उतना ज़्यादा स्पीड चलेगा। तो अपना 10 काउंट के लिए जैसे रोटर 32 से, से 60 तक है ना, 10 काउंट के लिए अपन अगर 40 एम एम का रोटर ले लिए तो कोई दिक्कत नहीं, 40 एम एम का रोटर ले लिए। और टी पी एम देखो साढ़े पाँच की टी एम के हिसाब से कितना आ जाएगा टी पी एम बता देता हूँ। 10 काउंट का रूट ओवर हो गया three point one six into साढ़े पाँच into thirty nine point three seven, T P M आ गया छः सौ पंचासी, टी पी एम आ गया छः सौ पंचासी, टी पी एम थोड़ा ज़्यादा रहता है। और उसके बाद देखिए आपको मैंने बताता हूँ प्रोडक्शन कैलकुलेशन का। ये अपना जैसे रोटर का स्पीड ही रहता है, रोटर का आरपीएम है डिवाइड बाई टीपीएम, जैसे छः सौ पंचासी निकला वो यहाँ हो गया एक लाख स्पीड हो गया, into one point zero nine three seven, ये क्या मीटर को यार्ड में कन्वर्ट करने के लिए, और सिक्सटी हो गया आठ घंटा सिक्सटी मिनट, ये हो गया आठ घंटा एक शिफ्ट का, तीन हो गया पर डे का इंटू एफिशिएंसी। अपना मैं बोला था दस, दस काउंट के लिए अपन नाइन्टी थ्री परसेंट एफिशिएंसी ले सकते हो। वो टीपीएम हो गया छः सौ पंचासी, ठीक है, into eight forty into count into two point two zero four six into hundred, ये आ जाएगा आपकी पर रोटर का प्रोडक्शन आ जाएगा। फिर उसके बाद नंबर ऑफ रोटर जो है उसी हिसाब से हम गुणा कर लेंगे। पर रोटर का स्पीड आ जाए, जो प्रोडक्शन आ जाएगा तो इसको अपन कैलकुलेशन कर देते हैं। हाँ, रोटर, रोटर का प्रोडक्शन के बारे में बोल रहे थे। देखिए जैसे कि देखो रोटर का आरपीएम अपन एक लाख मतलब आरपीएम पकड़े, one point zero nine three seven वो आ, मीटर को यार्ड में कन्वर्ट करने के लिए सिक्सटी हो गया आ, एक घंटा सिक्सटी मिनट, ये आठ घंटा हो गया पर शिफ्ट, तीन गुणा के हो गया एक दिन का प्रोडक्शन, और एफिशिएंसी लिए नाइन्टी थ्री परसेंट दस काउंट का, और टीपीएम आ गया five point five T M के हिसाब से छः सौ पंचासी इंटू एट फोर्टी हो गया, आ, मतलब यार्ड में आ, जो हैंग में कन्वर्ट करने के लिए एक काउंट अपन इधर दस ले लिए, ठीक है, into two point two zero four six pound को केजी में कन्वर्ट करने के लिए, और एफिशिएंसी नाइन्टी थ्री लिए हंड्रेड डिवाइड किए तो परसेंटेज लेने के लिए, तो कुल मिला के कैलकुलेशन देखना ग्यारह पॉइंट पचपन के जी पर रोटर हो गया चौबीस घंटे का प्रोडक्शन, ग्यारह पॉइंट पचपन के जी हो गया तो चार सौ अस्सी स्पिंडल का समझ लो अपन रोटर है तो 480 इंटू ग्यारह पॉइंट पचपन तो लगभग आ जाएगा चार सौ अस्सी स्पिंडल का हो गया रोटर इंटू ग्यारह पॉइंट पचपन, ये आ जाएगा पाँच हज़ार पाँच सौ चौवालीस के जी। एक एक open end machine का पाँच हज़ार पाँच सौ चौवालीस किलो आ गया। तो ऐसे ही समझ लो जिसका पास चार open end में है तो बीस टन से कहीं नहीं जाएगा प्रोडक्शन। तो open end इसीलिए सबके लिए फ़ायदेमंद है। वो इसका यूज़ के लिए बोल देता हूँ, जैसे आपके open end के धागे से मतलब टर, टर्किश टावल मतलब नहाने का जो ये टावल बनाते हैं वो बनता है, वो कर्टन बनता है, और वो गाड़ी वगैरह का जो कवर सीट बनता है, और वो बेडशीट बनता है, और वो ये पैंट वगैरह भी बनता है, जैसे मोटा कपड़ा रहता है ना, वो पैंट वगैरह भी बच्चों के लिए बनता है, बड़े लोग के लिए बनता है। मतलब कुल मिला के open end धागे में बहुत फ़ायदा है, उसका कॉस्ट ही कम आता है। ठीक है, मेरे को लगता है आपको open end का ये टॉपिक बहुत अच्छा लगेगा। और ये समाप्त करने से पहले एक चीज़ मैं बोलना चाहता हूँ, मेरा बहुत सारे व्यूअर ने मेरे को मतलब कमेंट किए हुए कि आप थोड़ा वर्क इंस्ट्रक्शन के बारे में एक बार वीडियो बनाइए। तो वर्क इंस्ट्रक्शन क्या होता है उसके बारे में आपको थोड़ा शॉर्टकट में बताता हूँ। जैसे अपना कोई आईएसओ सर्टिफिकेट लेने जाते हैं ना, तो हर कारीगर की क्या क्या काम है, कारीगर का, स्टाफ का, सबका क्या क्या काम है, एक लिखित में एक पूरा बना के इसको फ्रेमिंग करके उसी डिपार्टमेंट में लगा दिया जाता है, ताकि उसी का जो वर्क इंस्ट्रक्शन है मतलब कार्य निर्देश है, उसी हिसाब से कारीगर काम करेगा और इसको ध्यान रहेगा मेरा ये एक काम है। ये बहुत इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और मेरे को कितना भी तकलीफ हो, ये वर्क इंस्ट्रक्शन का एक वीडियो में नहीं होगा, इसमें पंद्रह बीस पॉइंट आएगा, तो इसमें पाँच छः वीडियो लगेगा। और मैं उम्मीद रखता हूँ आप ये वीडियो देखोगे तो बहुत बढ़िया लगेगा। Thank you.